हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में स्टार्ट करेंगे किंगडम प्लांटे का फोर्थ Division Gymnosperm. हमने स्टार्ट किया था किंगडम प्लांटे और उसमें हमने देखा था कि किस तरह से जितने भी प्लांट्स हैं उनको पांच डिविजन्स में अलग-अलग क्लासिफिकेशन के बेसिस पे क्लासिफाई किया था। उसमें हम अभी तक पढ़ चुके हैं तीन डिविजन्स, कौन-कौन से? थैलोफाइट्स, ब्रायोफाइट्स एंड टेरिडोफाइट्स। इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे न्यू और फोर्थ डिवीजन जो कि है gymnosperms. So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक Division Gymnosperms. देखो, सबसे पहले क्या हुआ कि जैसे कि हमने क्लासिफिकेशन किया था कि जो जिम्नोस्पर्म्स होते हैं इनके पास क्या होते हैं, सीड्स होते हैं, ठीक है। सीड्स आए क्यों? एक्चुअली सीड्स आए एम्ब्रियो को प्रोटेक्ट करने के लिए। अब ये एम्ब्रियो क्या होता है, देखो हमने बेसिक रिप्रोडक्शन देखा था, उसमें हमने क्या देखा था, मेल और फीमेल गैमेट आके कंबाइन होते हैं और क्या बनाते हैं, जाइगोट बनाते हैं, ठीक है। ये आया एक मेल गैमेट और ये आया एक फीमेल गैमेट, ठीक है। और ये दोनों कैसे होते हैं, हैप्लॉइड होते हैं, हमने सेल्स के चैप्टर में पढ़ा था। और ये दोनों आए और इन्होंने एक डिप्लॉइड सेल बनाया जिसको हमने बोला जाइगोट। अब इस जाइगोट में क्या होता है, सेल डिविजन्स होते हैं, नंबर ऑफ सेल्स बढ़ जाते हैं। तो ऐसा स्ट्रक्चर जिसमें कई सारे सेल्स होते हैं उसे हम क्या कह देते हैं, एम्ब्रियो कह देते हैं। क्या हुआ, फर्टिलाइजेशन हुआ, यानी कि मेल और फीमेल गैमेट आए, फर्टिलाइज हुआ और एक क्या बन गया, जाइगोट बना, जो कि एक डिप्लॉइड सेल था। अब इस सेल में जब नंबर ऑफ सेल्स और बढ़ जाएंगे डिवीजन से, तो इस स्ट्रक्चर को हम क्या बोलेंगे, एम्ब्रियो बोलेंगे, ठीक है। तो इस एम्ब्रियो को प्रोटेक्ट करने के लिए सीड्स आए, यानी कि आप नॉर्मली जब आप फ्रूट्स खाते हो उसमें आपने क्या करा, पल्प खाया, पल्प के अंदर क्या मिलेगा आपको, सीड्स मिलेंगे। और उस सीड को भी जब आप डायसेक्ट करके देखोगे आपको ये एम्ब्रियो दिखेगा, ठीक है। इसी सीड्स को जब आप सॉइल में डाल देते हो तो ये एम्ब्रियो, ये सीड जो है बेसिकली वो जर्मिनेट करता है और उसके अंदर का जो एम्ब्रियो होता है वही एक प्लांट बॉडी फॉर्म करेगा। उसके पास रूट्स आएंगी, शूट्स आएगा, ठीक है, लीव्स वगैरह आएंगी, ब्रांचेस आएंगी, फ्लावर्स आएंगे, फ्रूट्स आएंगे। तो ये एक बेसिक मेथड है, प्रोसेस है uh, जिस तरह से प्लांट्स रिप्रोडक्शन करते हैं और न्यू प्लांट का, न्यू प्लांट बॉडी का फॉर्मेशन करते हैं, राइट। अब क्या हुआ कि एक्वेटिक लाइफ से टेरेस्ट्रियल लाइफ में आने के लिए बहुत सारे चैलेंजेस प्लांट्स को फेस करने थे। उसमें से एक मेजर चैलेंज था इस एम्ब्रियो का प्रोटेक्शन। किस चीज़ से? कि ये कहीं ड्राई ना हो जाए। तो ब्रायोफाइट्स और टेरिडोफाइट्स ने क्या किया कि इस एम्ब्रियो को, ये प्रेजेंट ही वहाँ रहे जहाँ पे थोड़ा सा मॉइस्चर था, पानी था, ठीक है, जिसकी वजह से इनका एम्ब्रियो सूखने से बच गया। लेकिन जब हम लैंड पे आएंगे, लैंड पे भी जब हम ड्राई रीजन्स पे जाएंगे तो वहाँ पे पानी की अवेलेबिलिटी इतनी होगी नहीं, तो क्या होगा, ये एम्ब्रियो तो सूख जाएगा। अब जब एम्ब्रियो ही सूख जाएगा तो प्लांट रिप्रोडक्शन कैसे होगा, यानी कि न्यू प्लांट का फॉर्मेशन कैसे होगा, है ना। तो इस चीज़ को, इस ड्रॉबैक को ओवरकम करने के लिए आए कौन? सीड्स। सीड्स ऐसे स्ट्रक्चर होते हैं जो कि एम्ब्रियो को प्रोटेक्ट कर लेते हैं, यानी कि ये रहा एक एम्ब्रियो और उसके ऊपर आ गई एक सीड की कवरिंग। सीड को हम ग्रीन कलर से बना देते हैं, ठीक है। ये रेड वाला क्या है? रेड है एम्ब्रियो, और ये ग्रीन पार्ट क्या है? ये है इसके ऊपर का सीड, जिसने क्या किया, एम्ब्रियो को सूखने से बचा लिया। अभी तक मैंने आपको क्या पढ़ाया कि एक्वेटिक लाइफ से टेरेस्ट्रियल लाइफ में आने के लिए बहुत सारे चैलेंजेस फेस करने थे। उसमें से एक मेजर चैलेंज क्या था? एम्ब्रियो को सूखने से बचाना था। ब्रायोफाइट्स और टेरिडोफाइट्स ने क्या किया, उन्होंने वो रहते ही ऐसी जगह पे थे जहाँ पे थोड़ा सा मॉइस्चर हो, है ना, जिससे कि उनका एम्ब्रियो जो है वो सूखने से बच जाए। लेकिन जब हम बात करते हैं टेरेस्ट्रियल लाइफ की, जहाँ पे हम ड्राई रीजन्स में जाते हैं, ऐसे जा, ऐसी जगह पे जहाँ पे पानी की अवेलेबिलिटी काफ़ी कम होती हो, तो वहाँ पे क्या होगा, एम्ब्रियो तो सूख जाएगा। इस एम्ब्रियो को सूखने से सूखने से बचाने के लिए क्या होता है, सीड्स आते हैं। ये सीड्स क्या होती है, एक तरह की कवरिंग होती है जो कि ड्राई रीजन्स में भी एम्ब्रियो को सूखने नहीं देंगे, यानी कि एम्ब्रियो जब तक जब प्रोटेक्टेड रहेगा तो वो बचा रहेगा सूखने से और एक न्यू प्लांट बॉडी फॉर्म कर पाएगा, ठीक है। तो हमारे जो जिम्नोस्पर्म्स आए थे उनका सबसे पहले तो ये Gymnosperm नाम कहाँ से आया, तो बेसिकली Gymnosperm जो टर्म है वो दो ग्रीक वर्ड से डिराइव हुआ। कौन कौन से? एक था अपना जिम्नो और एक था स्पर्मा। स्पर्मा का मतलब होता है ग्रीक लैंग्वेज में सीड, ठीक है, और जिम्नो का क्या मतलब होता है, विदाउट कवर, यानी कि इनके पास क्या था, सीड तो थे, यानी कि एम्ब्रियो को प्रोटेक्ट करने के लिए सीड था, लेकिन सीड के ऊपर कोई और कवरिंग नहीं थी। हम नॉर्मली जब फ्रूट्स खाते हैं तो फ्रूट का हमने पल्प खा लेते हैं और इसके बाद में उसके अंदर आपको सीड दिखता है, लेकिन जब हम जिम्नोस्पर्म्स की बात करेंगे तो उसमें आपको फ्रूट नहीं दिखेगा, सिर्फ क्या दिखेगा, सीड दिखेगा। सीड क्यों आया है, एम्ब्रियो को प्रोटेक्ट करने के लिए आया है, यानी कि एम्ब्रियो प्रोटेक्टेड होता है सीड से, लेकिन सीड के पास कोई और कवर नहीं होता है। यही Gymnosperm का एक स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक होता है, राइट। तो Gymnosperm टर्म कहाँ से आया है, दो ग्रीक वर्ड से आया है, जिसमें जिम्नो का मतलब होता है विदाउट कवर और सीड्स का मतलब, स्पर्मा का मतलब होता है सीड, यानी कि ऐसे सीड्स जिसके ऊपर फ्रूट की कवरिंग नहीं होगी। ये वाला पॉइंट क्लियर है आपको, ठीक है। सेकंड पॉइंट में हम बोलते हैं they are primitive and simple seed plants. सबसे पहले सीड लेके आने वाले यही प्लांट्स थे, तो सबसे पुराने हुए, सबसे पहले आए थे, तो हमने इनको प्रिमिटिव बोल दिया। और ये काफ़ी सिंपल होता है, इनका स्ट्रक्चर काफ़ी सिंपल होता है, तो most primitive and simple seed plants थे ये। कौन? जिम्नोस्पर्म्स। फिर usually perennial, evergreen and mostly woody plants, यानी कि एवरग्रीन आ, हमेशा इनके पास जो है ना पेड़ जो है वो लदा रहता है हरी पत्तियों से, इसलिए इनको इनको हमने बोला एवरग्रीन। हमेशा इसको आपको इनके पास ग्रीनरी दिखेगी, हमेशा ये ग्रीन दिखेंगे, ठीक है। इसके बाद में मोस्टली वुडी प्लांट्स होते हैं और पेरेनियल्स होते हैं। पेरेनियल्स में हम बोलते हैं कि इनकी जो लाइफ स्पैन है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, काफ़ी सालों तक ये सर्वाइव करते हैं। तो ये पेरेनियल्स हो गए, एवरग्रीन होते हैं, हमेशा ग्रीन लीव्स होंगी इनके पास, कभी सूखते नहीं हैं ये, ठीक है। और इसके बाद में मोस्टली वुडी प्लांट्स होते हैं। फिर इसके बाद में इनके पास ट्रू रूट्स, स्टैम्प्स और लीव्स भी प्रेजेंट थे। अभी तक जो हम डिवीजन देख रहे थे उसमें हमने देखा था कि root like, stem like, stem like, leaf like structure थे, लेकिन जब हम बात करेंगे जिम्नोस्पर्म्स की तो इसमें कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा, ट्रू रूट, स्टेम, लीव्स सब प्रेजेंट होंगी। फिर इसके बाद में आ, इनके पास जाइलम, यानी कि जो हम वेस्कुलर टिश्यूज़ की हम बात कर रहे थे तो वेस्कुलर टिश्यू में भी जाइलम प्रेजेंट होगा और फ्लोएम प्रेजेंट होगा। लेकिन जाइलम में जो हमने जब हम जाइलम पढ़ रहे थे तो उसमें हमने पढ़ा था कि जाइलम जो होता है वो चार टाइप के सेल से बनता है। एक टाइप का सेल कौन सा था उसमें? वेसल्स। तो जाइलम में वेसल्स एब्सेंट होंगे, कहाँ? जिम्नोस्पर्म्स में। और फ्लोएम में भी कनेक्ट कंपेनियन सेल्स एब्सेंट होंगे, यानी कि वेस्कुलर टिश्यूज तो प्रेजेंट हैं लेकिन जाइलम में वेसल्स एब्सेंट होंगे और फ्लोएम में कंपेनियन सेल्स एब्सेंट होंगे, राइट। फिर इसके बाद में इनके एग्जाम्पल्स हैं, आपकी NCERT ने मेंशन किया है पाइन्स एंड दियोडार। अब देखो यहाँ पे आपको पाइन ट्री का एक एग्जाम्पल दिख रहा है, ठीक है। ये एक्चुअली ये पाइन्स क्या होते हैं, यही क्या होंगे, सीड्स होंगे। ये सीड्स ही हैं जो आपको ब्राउन कलर का स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है, ये इनके सीड्स है। और सीड्स जो होंगे वो फ्रूट से कवर्ड नहीं होंगे, ठीक है। वही से तो हमारा Gymnosperm का नाम आया है, सीड्स हैं लेकिन विदाउट फ्रूट्स। फिर इसके बाद में ये है एक डियोडा ट्री, जैसे आप देख रहे हैं कैरेक्टरिस्टिक्स मैंने आपको बताए थे कि एवरग्रीन होते हैं और पेरेनियल होते हैं, वुडी ट्रीज होते हैं। तो ये आपको देखने में बिल्कुल एक नॉर्मल ट्री जैसा दिख रहा है, लेकिन ये है क्या, एक Gymnosperm है, राइट। और जैसे कि हमने बोल दिया कि इसके सीड्स के पास फ्रूट की कवरिंग नहीं होती है। और एक और पॉइंट है, वर्ल्ड का जो लार्जेस्ट ट्री है वो भी एक Gymnosperm है और उसका नाम क्या है, उसका नाम है कोस्टल रेडवुड ट्री। ये एक ऐसा ट्री है जो कि वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा लंबा है, टॉलेस्ट ट्री है लैंड अर्थ पे, और ये भी क्या है, एक Gymnosperm ही है। इसका नाम क्या है, कोस्टल रेडवुड ट्री। इतना समझ में आया? अभी तक हमने क्या क्या पढ़ लिया? हमने पढ़ा था आज Division Gymnosperms के बारे में। जिम्नोस्पर्म्स में हमने बोला कि ये ऐसे प्लांट्स थे जिनके पास सीड्स तो आए एम्ब्रियो को प्रोटेक्ट करने के लिए, लेकिन इनके पास सीड के पास कोई कवरिंग नहीं थी, यानी कि फ्रूट नहीं था, राइट। इसी तरह से जैसा कि Gymnosperm में हमने बोला कि दो लेट ग्रीक वर्ड से डिराइव किया गया है ये टर्म। जिम्नो का मतलब होता है विदाउट कवर और स्पर्मा का मतलब होता है सीड्स, यानी कि सीड्स के पास फ्रूट की कवरिंग नहीं होगी।
सीड्स क्यों आए थे? एम्ब्रियो को प्रोटेक्ट करने के लिए, क्योंकि ये जो प्लांट्स थे ये टेरेस्ट्रियल प्लांट्स थे, ये लैंड पे आ गए थे, इनको पानी इतने ईजिली Available नहीं था, ठीक है, तो एम्ब्रियो कहीं सूख ना जाए उसको प्रोटेक्ट करने के लिए फिर सीड्स आए। फिर इसके बाद में ये प्रिमिटिव थे, सबसे पहले सीड लेकर के यही आए थे और सिंपल सीड प्लांट्स थे, ठीक है। फिर इसके बाद में ये पेरिनियल होते हैं, एवरग्रीन होते हैं और मोस्टली वुडी प्लांट्स होते हैं। फिर इनके पास ट्रू स्टेम्स और लीव्स प्रेजेंट होते हैं। जाइलम के पास वेसल्स एब्सेंट होंगे और फ्लोएम के पास कंपेनियन सेल्स एब्सेंट होंगे। लेकिन हम ये नहीं बोलेंगे कि वेस्कुलर टिश्यूज हैं ही नहीं हैं, लेकिन एक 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 जो है ना, जो एलिमेंट है, जैसे जाइलम का वेसल एब्सेंट है, फ्लोएम का कंपेनियन सेल एब्सेंट है, लेकिन वेस्कुलर टिश्यूज प्रेजेंट हैं। फिर इसके बाद में एग्जाम्पल्स थे इनके पाइंस एंड डियोडा। तो ये हमने आज डिवीजन हमारा Gymnosperms पढ़ लिए हैं, हमने अच्छी तरह से एक एक कैरेक्टरिस्टिक्स को देख लिए हैं, क्या इनके मेन कैरेक्टरिस्टिक्स थे, किस नाम से किस चीज़ के लिए जाने जाते हैं, राइट। और हमने सब कुछ एक क्विक रिकैप भी हमने इसका देख लिया। अब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे फिफ्थ और लास्ट डिवीजन की एंजियोस्पर्म्स के बारे में, राइट। तो कंप्लीट course के लिए Magnet Brains प्लस में ज़रूर अपग्रेड करें और इस टॉपिक के notes आपको Available हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching.